नमस्ते, आओ आज अपन मसाले वाली मठरी बनाते हैं, तो उसके लिए अपन लेंगे एक कप मैदा, एक कप आटा, ग्यहुंका आटा, आधा कप अपन लेंगे सूजी, उसके अंदर अपन डालेंगे एक चमच अजवाइन, एक चमच जर्चकर, आधा चमच नमक, आधा काली मिर्च, एक चमच चाट मसाला, और फिर अपन इनको सबको मिक्स कर लेंगे, अच्छे से इन सब चीज़ों को अपन मिक्स करेंगे, उसके बाद में अपन डालेंगे, थोड़ी हल्दी डालते हैं अपन, उससे कलर अच्छा आता है, तो एक चमच मैने डाली है, हल्दी और उपर से मैंने डाली एक अच्छा खासा मैंने डाला है उसमें घी, तो इसका मोयन डालने के बाद में मठ्री है न, सौफ्ट बनती है, और सुजी डालने से कुर्मूरी बनेगी, तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा हैगा, फिर सब अपन इन सब को हाद से मिक्स कर लेते हैं mix करते हुए अपने इसको गुनगुने पानी से आटा गुन लेंगे नॉमल थोड़ा room temperature से थोड़ा गरम हो उससे अपना आटा गुन देंगे फिर अपने इसके ऊपर थोड़ा सा गी लगा करके आदे गंटे के लिए अपने इसको rest करने के लिए छोड़ देंगे तो अप अपने को चाहिए बिलकुल वैसा यह आटा लग करके तयार है फिर अपन इसको छोटी-छोटी लोई बना करके और चोटी-छोटी पूड़ी बना लेंगे फिर इसको आपन ऐसे दो फोल्ड कर लेंगे और दोनों साइड से अपन दबा लेंगे तो यह समोसे के स्टाइल की बन करके तयार हो जाएगी फिर इसको आपन तल लेंगे इसी तरह से मैंने तीन तरह की मैंने अलग-अलग टाइप से आटा तो यही है तेन टाइप की मैंने अलग-अलग डिजाइन की मठ्री बना करके तयार की है और इस तरह से आपन इसको पलटते हुए तयार कर लेंगे है ना यह अभी तक लाइट लाइट हुई है इसका कलर चेंज हुआ है थोड़ी देर में यह बन करके तैयार हो जाएगी तो आपने से निकाल करके इस तरह से अपने इसको निकाल करके और सर्ब कर देंगे है ना आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करना नए हैं तो सब्सक्राइब करना यह देखो तीन टाइप से अच्छे से बना दी थैंक यू